नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Aadriti's किचन में और आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए ओडिशा और बंगाल की बहुत ही फेमस स्वीट डिश रेसिपी जो कि है भाप संदेश, जिसे आप छेना संदेश भी कह सकते हैं। ये घर पर आप बहुत ही ईज़िली बना सकते हैं और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये घर पर बहुत ही आसानी से बन जाती है और इसका टेक्सचर और लुक भी आप देख सकते हैं, एकदम मार्केट स्टाइल जैसा ही आता है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे ये दूध गर्म कर रही थी और ये दूध फट चुका है, तो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे भाप संदेश की रेसिपी के लिए। अगर आपको दूध को फाड़ना है तो आप दूध गर्म कीजिए और उसमें आप नींबू या तो विनेगर डालकर उसे फाड़ सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, हमने जो हमारा दूध है फटा हुआ उसे लेंगे, उसे एक कपड़े में डालकर अच्छे से हम उसको स्क्वीज़ करके उसका सारा पानी निकाल लेंगे ताकि हमें एक अच्छा छेना मिल जाए। तो ये देखिए पानी अलग हो चुका है और छेना अलग। तो ये जो पानी है आप इसे यूज़ कर सकते हैं किसी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी के लिए, और या तो आप इससे आटा भी लगा सकते हैं। अब हमारा जो छेना है उसे हमें अच्छा क्रीमी टेक्सचर देना है, तो इसके लिए हम इसे ग्राइंडर जार में अच्छे से फेंटेंगे। तो ये देखिए मैं इसे डाल चुकी हूँ। एक बार हम इसको पहले ग्राइंड करेंगे और ये कुछ इस तरीके से अभी दिख रहा है। हमें एकदम क्रीमी टेक्सचर चाहिए इसका, अभी भी इसमें दरदरापन है। तो इसके लिए हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा दूध और इसमें डालेंगे हम पिसी हुई चीनी। तो पिसी हुई चीनी आप यहाँ देख रहे हैं, पहले हम दूध डाल रहे हैं, पिसी हुई चीनी आधी कटोरी हम इसमें डाल रहे हैं। और अब हम इसे ढक्कन लगाकर फिर से हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए कितना ही क्रीमी टेक्सचर आ चुका है। इस मिक्सचर में मैंने डाल दिया है दरदरी कुटी हुई इलायची। एक थाली को मैंने ग्रीस कर लिया था घी से और उसमें ये मिक्सचर डाल दी हूँ छेने का। अब इसके ऊपर डाल रही हूँ मैं केसर के कुछ स्ट्रैंड, इससे इसका टेस्ट और लुक बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए मैंने स्टीमर को ऑलरेडी रेडी रखा था, इसमें से भाप आ रही है बाहर। तो अब मैं इसमें रख दे रही हूँ ये जो हमारी छेने की प्लेट है ये, और इसे ढककर हमें पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर 30 मिनट के लिए। 30 मिनट बाद आप इसे नाइफ़ की सहायता से चेक कीजिए। ये देखिए क्लीन आ रही है नाइफ़ बाहर, इसका मतलब है कि हमारा जो भाप संदेश है अच्छे से स्टीम हो चुका है। और अब हम हमारी ये जो प्लेट है स्टीमर से बाहर निकाल देंगे। इसे हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और उसके बाद हम इसे फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। तीस से तीस मिनट से लेकर एक घंटे के लिए आप इसे फ्रिज में रख दीजिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। इसके बाद मैंने ये देखिए इसे बाहर निकाला है और अब मैं इसमें कट लगा रही हूँ, क्योंकि अब हमारी ये जो मिठाई है भाप संदेश ये रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। तो ये देखिए मैंने इसे सर्व किया है।
बादाम की कतरी से और पिस्ते की कतरी से। तो देखा आपने कितनी ईज़िली आप घर पे बना सकते हैं बंगाली मिठाई, और वो भी इतने कम इंग्रेडिएंट के साथ। तो आप भी ज़रूर इसे बनाएं, खाएं, अपने परिवार को खिलाएं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं।